जैहिंद आपके अपने चैनल नियो एस्टेडिट 24 के ब्रहामास्ट सीरीज में आज हम डे 25 जो टेस्ट लिया गया था उसका जो हम आंसर की लेके आये हैं इक्सप्लानेशन के साथ देखिए आज तक तो हम आंसर की जो है इक्सप्लानेशन वीडियो में ही लाते थे लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट का कहना है कि एक्सप्लांइनेशन वह भां होता ही है, ona देखना wa स्कार्ट में नहीं देखना चाहते लेकिन वह टेस्ट के अलगाना चाहतें तो इसमें क्या होता था तो इसमें जो है टाइम जो है उनको जैदा लगता था क्योंकि बहुत ऐसे भी student है जिसको जो है concept पुड़ा पता है इसलिए वो जो है explanation video नहीं देखना चाहते हैं हाँ लेकिन test series जो है लगाना चाहते हैं इस video के कारण जो है रात वाला जो video में हम answer की लेका आते थे इसलिए हम लोग भी जो है इस पर बहुत बिचारे और ये decide किये हैं कि अब कल से जितना भी video आएगा test series का 4 बज़े साम में उसका जो answer की जो है वीडियो के समाप तो होती ही जो है उसका जो answer की जो है रिलीज किया जाएगा लेकिन explanation video जो है आएगा जो student जो ह concept उसका clear नहीं है उसके लिए जो है explanation जो है वीडियो जो है आता ही रहेगा तो जैदा नदेर करते हुए चलते हैं आज के topic पर आज का topic था electric current यानि विधूद धारा से समंदित और विधूद धारा से समंदित जितने वी question important थे सारे states series में दिया गया था तो उसका हम explanation करने व होगा कि जब आपके घरों में जो है भूल्ट कम हो जाता है किया होता है कि दूसरा question है विधूत-संचरन हो जाएगा डी हो जाएगा उसमा की जो है हानी जो है इससे जो है कम होती है अब देखिए तीसरा कोश्चन है जो कि आप लोग भली भाती जानते होंगे क्योंकि टेंट कलास में ही इन चीजों को जो है बताया गिया है कि निम्न यंत्र से विदुधारा का मापन करते हैं वह यंत्र है जो निम्न को परिवर्तित करता है मतलब किसको जो है किसमें परिवर्तित कर देता है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यह जो है अंत्रिक उर्जा को जो है बैधूत उर्जा में जो वर्तित करती है कैसे तो देखे जब डैनमो चलता है तो क्या होता है आप दे उर्जा मतलब वो गती मराता है वो कार्ज करता है घुडन करता है और उसके कारण जो क्या करता है तो वो जो है electricity को पैदा करता है तो इसलिए इसका अंसर क्या हो जाएगा बी हो जाएगा तो यह भी है वही question किसे ना पा javascript को जाता है तो कि चh ठाक विदूं सक्ती कra एक एक है मतलब यूनिट कुछ रहे कि विदूं सक्ति मतलब electric power जो है electric फावर का जो है मतलब unit किया है तो इसका अंसर क्या हो जाएगा दें ह्पार्ट कि प्लाखके ऑट में क्या होगा بोला है कि यह क्या हो तो आथमा कोश्य नें एक Kathryn टो थेखिये वैसे तो blackboard है नहीं हम अद्रियो कर है समझाना चाहेंगे कि देखिये यहां पर बुल्ट है एक ओम बराबर एक बोल्ट मतलग ओम का जो है फिक्स कर दिया बता दिया है कि एक बोल्ट है और ओम का जो नियम है उसका कहना है कि किसी परिपत में बहने वाली धारा जो है चालर की सीरो का क्या होता है विभुवांतर का जो है समानुपार्टी होता है यानि परपोर्शनल होता है तो होता है भी बराबर आय आर होता है और यहां पर आपको बोल दिया है कि बोल दे दिया है कि इतना दे दिया तो इसका आंसर को जाएगा कि यान्तिर बैर्ड यान्तरिक नमें बदलत में को एक आंसर हो। पन करता है तो इसका अंसर हो जाएगा बी हो जाएगा यांतरिक उर्जा को जो है बैदुत उर्जा में जो डैनेमो जो है बदल देता है अब आएए देख्टें ग्यारमार पोजिन में बिजली की खपत का वील किसके मापन पर अधारित होता है तो देखिए हम बताये थे कि बिजली का वील जो है वो किस प्रकार लेता है तो वो एक मेजरमेंट होता है एक हजार किलो वाट अगर आपका जो है एक हजार किलो वाट हो जाएगा मापन मेजरमेंट करके तो उसको एक यूनिट बोला जाता है तो उसी यूनिट के अनुसार लेता है तो यहां पर आपक कर रहा unit, तो unit to measurement कर रहा है वाट में न, तो इसलिए इसका answer क्या हो जाएगा, A हो जाएगा, केवल एक हो जाएगा, इसका answer, अब देखिए बारमा question है, एक सो वाट का बिजली बल्व यदि 10 घंटे जले तो बिजली खर्च होगा, मतलब बोल रहा है है, कि इसका answer क्या हो जाएगा, इसका answer हो जाएगा, B हो जाएगा, A की कई, अब बोलेगा कि कैसे हुआ, तो देखिए, एक सो वाट दे दिया है, कि एक सो वाट का बिजली बल्व, मतलब एक सो वाट का बिजली बल्व है, और वो 10 घंटे चलता है, तो आप इसको क्या करिए, मल्टिपले कर दिजी, तो कितना हो गया, एक सो इंटू, टें हो गया, कितना, तो एक हजार हो गया, एक हजार जो है, वाट घंटा हो गया, अब इसको क्या करिए, तो आप कनवर्ट कर दीजिया, एक हजार वाट घंटा जो हुआ, तो आप इसे हम क्या बोल सकते हैं, तो एक किलो वाट घंटा बोल सकते हैं, और आपको पता है कि एक किलो वाट घंटा को कितना मरा जाता है, तो एक यूनिट माना जाता है, तो इसलिए इसका अंसर क्या हो जाएगा, उर्जा में जो परिवर्तित करते हैं तो इसमें किसी उर्जा को किसमें परिवर्तित करते हैं तो मैं मेकनिकल उर्जा के तोर पर नहीं हम करते हैं इसको इंगलिस में बोल दिया है मेकनिकल तो इसलिए इसका अंसर क्या हो जाएगा C हो जाएगा हम देखे, चोधवार नमर का questions है, जब भाइधूत उर्जा, गटी में परिवर्णपत होती है, तब क्या होता है, το्ब क्या होता है, तो कोई उसमा की जो है, इसमें जो हम्ए होती है, इसका answer क्या हो जायेगा, यह हो जायेगा, अभी बात है, जो कि हम अभी बारवार नमर का question बताए थे उसमें दिया हुआ है कि एक एक सो वाट का बिजली बल्व है और दस घंटे चलता है इतना तक तो हम बताए थे कि तो कितना हुआ था था एक यूनिट हुआ था और वहीं बोल रहा है कि तो पांच रुपय परती यूनिट की डर्ड़ से बिधूत खर्च होगा तो कितना रुपया बनता है तो क्या होगा तो एक यूनिट यहां पर बोल रहा है कि पांच रुपया प्रती यूनिट की डर्ड़ से बिधूत खर्च होगा तो कितना रुपया बताए थे बाइवा नमर के कोश्चन में कि 100 वाट का बिजली बल्व अगर 10 घंटे चलेगा तो इसको किटना यूनित माना जाता है तो एक यूनिट माना जाता है तो एक यूनिट का मुल जो आपको निज़ायर कर दिया है तो 3.6 इृमार 6 J जूल इसका आंसर हो जाएगा इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा ए हो जाएगा तरह मानरम के question है एक सूरंग में एक सो वाट छंटा वाले पांच बल्ब जो है लगातार जल दे मतला एक सो वाट वाले और कितना घंटा जला तो 20 घंटा जला तो आप कितना हो गया तो 2000 हो गया किलो वाट घंटा अगर इसको जो है आप यूनिट में निकालने का प्रयास कीज़ेगा तो आपको घंटा को जो है दो यूनिट माना जाता है लेकिन यहां पर कोशन में छूपा हुआ है क्या छूपा है आप देखिए गौर से पांच बल्ब जो है लगातार मतलब पांच बल्ब दे रहा है और एक बल्ब जो है कितना उनिट खर्च किया तो दो उनिट खर्च करेगा तो दस उनिट खर्च करेगा तो इसका अंसर किया हो जाएगा C हो जाएगा 18 कोशन है डाइनेमो जिसे बिजली उत्पादन है तो कठीत रूप से परियोग में लाते हैं वह वास्तब में मतलब बोलता है कि क्या करता है तो इसका अंसर हो जाएगा उर्जा का परिवर्तक होता है मतलब जो उर्जा को जो है वो जो चेंज कर देता है किसमे तो यांत्रिक से जो है वो जो बिधूत में जो चेंज कर देता है तो इसलिए इसका अंसर क्या हो जाएगा C हो जाएगा अब देखिए 19 कोशन है डाइनेमो परिवर्तित करता है वही बात क्या क्लाता है इसका और राता है तो इसका आंसर और राते है उसी इसके कारण उसके रज़ान को क्या कर देता हूं विदूट में जो है convert कर देता है तो इसलिए इसका अंसर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा बैटरी देखिए 22 नमर का question है कम voltage पर कार्ज करने पर विदूट मोटर जो पराय जल जाती है मतलब क्या कारान है क्यों जल जाता है देखिए क्यों कि वे जो है अधिक विदूट धारा जो है खिच लेता है जो की जो है बोल्टेज को पड़ती लोम आनू पाती होती है इसका अंसर क्या जाएगा यह हो जाएगा टंगस्टन का जो है लगा राता है जलते हुए बिदूट बल्ब के तन्तू का ताप समानता कितना होता है तो इसका जो ताप जो होता है दो हजार डिग्री सेलसे से जो पस्ची सब्सक्राइब कोशन है बिदूट उपकर्णों में अर्थ का उपयोग होता है अब यह अर्थ मतलब यह धन नहीं हुआ यहां अर्थिंग के बारे में पूछ रहा है क्यों उपयोग होता है तो यह जो है सुरक्षा के डिष्टी कौन से इसका उपयोग किया जाता है इसका अंसर हो जाएगा सी हो जाएगा अब 26 वामर का कोशन है में जबिदूट परदाए में फ्यूज का परियोग एक सुरक्षा तो इसका अंसर हो जाएगा सी हो जाएगा देखिए इसका गलनांग जो है इसके लिए होना आवसक है देखिए सत्यसमा कोश्चन है फ्यूज में परियुक्त होने वाले तार की विसेस्ता होती है मतलब क्या विसेस्ता है जो तार जो होती है उसमें फ्यूज में मतलब क्यो डाला जाता है तो देखिए फ्यूज में जो तार जो होता है उसका गलनांग निम्न होता है और परतिरोर जो है उसका हाय होता है यानि उच होता है और इससे क्या होता है तो बोलते बढ़ने पर क्या होता है तो फ्यूज का तार जो तुवांत गल जाता है इससे क्या होता है हम जितने भी वाइडिंग किया रहते हैं डिवाल में उसका तार नहीं गल पाता है यानि नस्ट होने से बचा देता है इसलिए हम सुरक्षा फ्यूज का यूज करते हैं अब 28 कयोचन है घरेलु रिदुतार अस्थापन मूलत मतल बोलनाइक कि किस तरह बनाया जाता है मतलकर किस स्रेनी में जुआ जम बनाया जाता है तो इसका ऑंसर करें समांतर जुआ सुरेनी में इसको बनाया जाता है, तीससे वादर का कोशन है घरेलू बिदुट सपलाई के दोड़ान काले रंग का आबरण युकत तार है, बोलना है कि घरेलू बिदुट में आपका तार लगा हुआ precis due happily means संसे में कौन सी गयरोती है आपको पताहिए होगा इसका अंसर हो जागा सिसोई कर GOD कर घंendra रखना है तरकि 32 कोशन है फलोरसेंट ट्यूब में कौन सी गयसे भरी जाती है मरकड़ी और नियोन गयश भरी जाती है 33 कोशन है एक तार में बहती विदूध धरा एबर विवांतर परते का दो गुर्णा बना दा दिया जाए तो विदूध सकती पर क्या परवाब परेगा तो चार गुना बाड़ जाता है क्योंकि यह क्या होता है तो प्रपोर्टोर्चनल होता है तो इसलिए इसका असरा क्या हो जाएगा गुना बढ़ जाएगा तो देखिए ट्रांसफर्मर का काम ही होता है क्या होता है तो एसी जनित जो है उसमें सरपी वलाय होता है जिसमें सरपी वलाय होगा तो समझिए उससे जो है एसी का करेंटर निकलेगा अब देखिए 36 परत्यावर्ति धरा किसके लिए उपयूकत नहीं होता है वही कोशन परत्यावर्ति धरा से पूछ दिस्ट बिढ़ूध्व धरा में परिवर्ति दोरती किया जाता है पर्तिवर्तित किया जाता है तो इसका answer हो जाएगा D हो जाएगा Rective Fire के दुवारा पर्तिआवर्ति धारा को डिश्ट धारा में पर्द्रसीत का है अब पूझए कि अब पर्तिया वर्ति धारा क्या हुआ तो असी को हमें पर हिस्वा क्मकock करते डिक Hey उसके बाद तेली बिजन करता है उसके बाद बीदू आइरन करता है, प्रेस को tak ADEE अर्ष के वर इसके बाद जो नी जो गरम करते हैं Active वाद है शीली काँशन जायगा C हो जाएगा तो जितने भी कोश्चने 38 कोश्चन सारे को जो और dose एकत बाद है अब एक बात का ध्यान रखेगा कि कल से जो है सिर्फ एक्स्प्लाने सर इस वीडियो में किया जाएगा आंसर की आपको जो टेस्ट के उपरान जो है वहीं पर टेस्ट वीडियो में जो है मिल जाएगा चलते हैं धन्यवाद टेक कियर